तो दोस्तों टीएफटी ने अपने सारे ऑपरेशंस पॉज कर दिए हैं, न्यूज़ तो आपको मिल गई होगी। टीएफटी के साथ साथ स्किल funded trader ने भी अपने सारे ऑपरेशन पॉज कर दिए हैं, ऐसे र्यूमर्स हैं। और ऐसा क्यों हुआ है, इसके बाद क्या prop firm पर ट्रेड करनी चाहिए या नहीं, क्या prop firm एंड हो रही है यहाँ पे नहीं, इन सब के बारे में इस वीडियो इस वीडियो में डिटेल में हम बात करेंगे। हे दोस्तों, मैं Akash garg स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Step Traders पे। मैं यहाँ पे आया हूँ अभी दुबई में XM टीम से मिलने। XM के सीईओ से हम मिले हैं, काफ़ी कुछ बातचीत हुई है, उसके बारे में मैं आपको इंस्टाग्राम पे दिखाऊंगा। अगर आपने इंस्टाग्राम फॉलो नहीं कर रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट में मिल जाएगा, जाके इंस्टाग्राम फॉलो कर लो। आपके न्यूज़ मिल गई होगी कि टीएफटी ने काफ़ी सारे विड्रॉज रोके हैं और अभी उसने सारे ऑपरेशन पॉज कर दिए हैं। इस केस में आपका विड्रॉ मिलना नेक्स्ट टू डिफिकल्ट है। I am not talking about impossible, possible है बट बहुत डिफिकल्ट है। सेम कुछ लोगों का कहना है कि स्किल funded trader ने भी अभी ऑपरेशंस पॉज कर दिए, ट्रेड करें तो करें कहाँ पे। सो, देखा जाए तो ये जो सब हो रहा है ये हो रहा है M T four, M T five की बैनिंग के बाद, क्योंकि उसके बाद में मैच ट्रेडर पे, सी ट्रेडर पे, डी एक्स ट्रेडर पे, इन सब प्लेटफॉर्म्स पे प्रॉप फर्म्स के लिए अपना बिजनेस करना डिफिकल्ट हो रहा था, क्योंकि हम लोग ट्रेडर्स हमेशा M T four, M T five use करते आए हैं, इसी से फेमिलियर हैं। बाकी सारे प्लेटफॉर्म्स पे हम इतना ईजिली ट्रेड नहीं कर सकते एंड ये प्रॉप फर्म्स इस पे अपना सिस्टम माइग्रेट नहीं कर पा रही थी, चाह कर भी इतने टाइम से वो ट्राई कर रही थी बट अभी के टाइम पे वो नहीं कर पा रही है, इसलिए अनफॉर्चुनेटली टीएफटी ने अपने सारे ऑपरेशंस पॉज कर दिए। And I was not expecting and not even me, जितने भी बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं जिन्होंने टीएफटी पे ट्रेड करा है, जिन्होंने टीएफटी से विड्रॉ लिया है, जिन्होंने टीएफटी का फंडेड चैलेंज पास करा है, किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं करा था कि ऐसा कर सकता है कभी TFT. But yes, forex prop firms में कोई भी रेगुलेशंस नहीं है, सो prop firm सेफ नहीं है। मैंने पहले भी बोला था, अब भी बोल रहा हूँ। अब भी आप अगर किसी prop firm पे करते हो, कुछ लोगों का कहना होगा शायद स्मार्ट prop firm जो कि हमारी फ्यूचर्स की prop firm है, या फिर स्किल funded trader भी सेफ बोलते रहे, बट उसके साथ भी कुछ ना कुछ ऐसे हो रहा है। तो अभी के टाइम पे जब तक चीज़ें सेटल नहीं हो जाती हैं, it will be better कि आप अपने सेल्फ अकाउंट पे ब्रोकर पे ट्रेडिंग करो, वहाँ पे आपका फंड सेफ रहेगा, वहाँ पे आप जो डिपॉजिट करोगे उससे आप ट्रेड कर सकते हो। वहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप, आपको कोई विड्रॉ नहीं मिल रहा या आप उसमें ट्रेड नहीं कर सकते या आपका पे आउट रोक लिया, वहाँ पे ऐसा कोई भी इशू नहीं आएगा। प्रॉप फर्म्स पे आप मेहनत करके वहाँ पे आप ट्रेड करोगे, टाइम लगाओगे, चैलेंज पास करोगे, आपको पे आउट नहीं मिलेगा, बहुत ज़्यादा वहाँ पे दिक्कत होती है। इसलिए अभी के टाइम पे जब तक प्रॉप फर्म्स की सिचुएशन सेटल नहीं हो जाती, it will be better कि आप अपने सेल्फ अकाउंट पे ट्रेड करें। एंड ब्रोकर्स की प्रॉप फर्म्स की सिचुएशंस मुझे अभी नहीं लगता कि ये रिसेंटली बहुत जल्दी सॉल्व होने वाली है। This will take time, so it will be better कि आप अपने ब्रोकर पे ट्रेड करो। और ब्रोकर पे ट्रेड करना ईजी है, प्रॉफिट करना ईजी है comparatively prop firms. Reason being, prop firms पे हमें जो रेगुलेशन मिलती है पाँच परसेंट डेली का ड्रॉडाउन, आठ से दस परसेंट का ओवरऑल ड्रॉडाउन, वहाँ पे हम सीमित हो जाते हैं। अगर पाँच परसेंट का ड्रॉडाउन गया, अकाउंट गया, टाटा बाय बाय, जो भी हमारे अकाउंट की फीस थी चली गई। बट ब्रोकर्स पे आप पाँच परसेंट के अलावा अगर आप five point five percent, छः परसेंट, सात परसेंट भी पर डे का अगर आप लॉस कर रहे हो तो भी आपके पास बाकी का अकाउंट है, आपका फंड नहीं गया, सारा आपके अकाउंट में है। So it will be better कि अगर आप अपने सेल्फ अकाउंट पे ट्रेड करो। और अगर आपको ब्रोकर देखना कौन सा बेस्ट है तो XM is the best broker. वहां पे अभी मार्च मंथ में चल रहा है हंड्रेड परसेंट का डिपॉजिट बोनस। आपको थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप जो भी उसमें डिपॉजिट करोगे दो सौ डॉलर तक उसमें आपको मिलेगा हंड्रेड परसेंट बोनस। इकतीस मार्च के बाद आपको नहीं मिलेगा, बट स्टिल आपको चाहिए अगर तो हमें आप Telegram पे कांटेक्ट कर लेना। Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट में मिल जाएगा। वहां पे आपको अपने अकाउंट आईडी देनी है एंड हमारी टीम आपके लिए just for you manually activate करवाएगी हंड्रेड परसेंट का बोनस जो कि वैलिड होगा दो सौ डॉलर तक। मतलब आपने अगर पाँच सौ डॉलर डिपॉजिट करे हैं तो जो शुरू के दो सौ डॉलर हैं उस पर मिलेगा हंड्रेड परसेंट का बोनस, मतलब दो सौ डॉलर आपने डाले, दो सौ डॉलर XM देगा आपको ट्रेड करने के लिए। बचे बाकी के तीन सौ डॉलर, उस पर मिलेगा फिफ्टी परसेंट का बोनस यानी डेढ़ सौ डॉलर। डेढ़ सौ डॉलर बाद में दिए, दो सौ डॉलर पहले दिए, टोटल हो गए साढ़े तीन सौ डॉलर का बोनस। पाँच सौ आपने डाले थे, अब आपके पास टोटल साढ़े आठ सौ डॉलर हैं। पाँच सौ डॉलर के डिपॉजिट पे आप इससे ट्रेड कर सकते हो, इससे प्रॉफिट करके इसका विड्रॉ भी कर सकते हो। और अगर आपकी ट्रेड गलती से लॉस में चली जाती है देन ये बोनस ट्रेडेबल है, आप साढ़े आठ सौ डॉलर का लॉस कर सकते हो। मतलब जब आपकी ट्रेड में पाँच सौ डॉलर का लॉस हो जाएगा, आपके अकाउंट में पाँच सौ डॉलर का अगर लॉस होता है तो बाकी के साढ़े तीन सौ डॉलर से भी आप उसमें लॉस कर सकते हो, उससे आप ट्रेड कर सकते हो। और अगर प्रॉफिट होता है तो उस प्रॉफिट का आप विड्रॉ भी कर सकते हो। So it will be better कि अगर आप जित प्रॉप फर्म्स के जगह सेल्फ अकाउंट पे ब्रोकर्स पे शिफ्ट होके ट्रेड करते हो। तो अब कुछ लोगों के शायद डाउट होंगे कि सर XM की ऐप प्ले स्टोर पे अवेलेबल नहीं है। यस, अभी अवेलेबल नहीं है, but within ten days it will be available on Play Store. अभी के लिए आपको अगर XM की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है तो मैं उसका लिंक आपको नीचे दे रहा हूँ अगेन डिस्क्रिप्शन में, पिन कमेंट में। वहां से जाके आप अपना अकाउंट रजिस्टर करो, वहां पे जाके अपनी केवाईसी करा के अकाउंट में डिपॉजिट करो। इकतीस दिसंबर तक हंड्रेड परसेंट का बोनस आपको सभी को मिलेगा। और उसके बाद में अगर आप डिपॉजिट करते हो तो आपको अपनी अकाउंट आईडी हमें देनी है, हम मैनुअली आपके लिए एक्टिवेट करवा देंगे। रेस्ट कोई भी डाउट हो नीचे एक बार कमेंट बॉक्स में लिख डालो। मैं यहाँ पे आया हूँ दुबई में XM की टीम से मिलने, कुछ इंटरनल मीटिंग्स वगैरह हैं, यहाँ पे सीईओ से भी मेरी मीटिंग हुई है, उसके बारे में मैं आपको इंस्टाग्राम पर सब कुछ सारी अपडेट्स दूंगा, मेक श्योर उसे फॉलो करना मत भूलना। एंड अगर आप टीएफटी पे ट्रेड करते थे और आपका वहाँ पे पे आउट रुका हुआ है या आपने phase one phase two pass कर लिया, आपका लाइव अकाउंट आना था और रिफंड आना था, अगर ऐसा कुछ भी सिचुएशन है आपके साथ, इट विल बी बेटर कि आप जितना जल्दी उससे मूव ऑन होंगे। क्यों? अगर आप चाहो या ना चाहो वो आपके चाहने से कुछ नहीं होगा, टीएफटी के चाहने से होगा। वो चाहेगा तो आपको देगा, वो चाहेगा तो नहीं देगा। और अगर आप चाहोगे आपको मिले और अगर नहीं मिलता है तो in the end you will get hurt, आपको वहां पर डिसअपॉइंटमेंट्स ही मिलेंगे। So it will be better कि आप अभी इस सिचुएशन पे क्या करना है उस पर फोकस करो, रादर देन जो आपके कंट्रोल में नहीं है। जो आपके कंट्रोल में है कि आप आगे क्या ट्रेड करते हो, कहाँ पे करते हो, कहाँ पे आप सेफली ट्रेड कर सकते हो। सो XM पे या किसी भी ब्रोकर पे करो, प्रॉप फर्म्स पे अभी कुछ टाइम रुक जाओ, प्रॉप फर्म्स पे रेगुलेशंस आने वाली हैं। मैं आज से नहीं कह रहा हूँ, 2023 में अक्टूबर सितंबर से मैं बोल रहा हूँ कि प्रॉप फर्म्स पे रेगुलेशन आने वाली है। अभी प्रॉप फर्म्स कोई भी सेफ नहीं है, नो मैटर आप कौन सी prop firm पे करो। माई फॉरेक्स फंड गया, किसी ने नहीं सोचा था। टीएफटी ने भी ऑपरेशंस पॉज कर दी, किसी ने भी नहीं सोचा था। अभी आगे क्या होता है क्या नहीं होता है, टाइम will witness. But अभी के लिए मेक श्योर आप अपने सेल्फ अकाउंट ब्रोकर्स पे ट्रेड करना स्टार्ट करो। एंड XM का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन कॉमेंट में मिल जाएगा। XM पे आपका फंड 100% सेफ है। यहाँ पे मेरी मीटिंग डायरेक्टली सीईओ से हुई है, उन्होंने बताया कि फंड कैसे सेफ है, उनके इंटरनल लिक्विडिटी प्रोवाइडर्स कैसे हैं, कैसे XM में बैकएंड से काम करता है, सब चीज़ें ए टू जेड हमारे डिस्कस हुई हैं। अभी हमारी कल भी और मीटिंग्स होनी है, तो जो भी होगा उसके इंस्टाग्राम पे मैं अपडेट दे दूंगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट में मिल जाएगा, इंस्टाग्राम ज्वाइन करने का। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। इंस्टाग्राम पे लाइव में मैं सारे आपको दुबई टूर कराऊंगा, वहाँ पे सारी चीज़ें बताऊंगा, उसे ज्वाइन कर लेना। एंड प्रॉप फर्म्स पे अभी आप ट्रेड मत करो, it will be better कि अगर आप सेल्फ अकाउंट पे ट्रेड कर पाओ। मैं यहाँ पे दुबई आए थे बट अर्जेंट अपडेट थी, बहुत सारे लोगों के डाउट आ रहे थे, मैसेज आ रहे थे, तो इसलिए मैं एक अर्जेंट वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। मेक श्योर कि आप इसको फॉलो करें और अपने prop firm से मूव ऑन होकर सेल्फ ब्रोकर्स पे शिफ्ट हो जाएं।